हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे समकालीन भारत और शिक्षा के बारे में। यहाँ पर हम लाए हैं आपके लिए यूनिट सेकंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जैसा कि आप सभी को पता है, हमने यूनिट फर्स्ट के भी क्वेश्चंस ऑलरेडी पहले से प्रोवाइड करा दिए हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास बुक्स नहीं है या बुक्स हैं भी, तो हमारी प्लेलिस्ट बनी है जहाँ पर हमने हर एक सब्जेक्ट के वीडियोज़ रखे हैं। और आप सभी को पता होगा कि अभी एम एस यू का B.Ed का पेपर चल रहा है और वहाँ के आपने पेपर्स भी देखा, मैंने उसका भी वीडियो अपलोड किया था। तो जितने भी क्वेश्चंस हमने बताए थे वो सारे क्वेश्चंस वहाँ आपके एग्जाम में आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस बात का संकेत है कि अगर आप मेरे बताए हुए क्वेश्चनों को याद कर लेंगे, जो भी क्वेश्चंस हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं उन क्वेश्चनों को ध्यान से देख लेंगे, तो हंड्रेड वन परसेंट डन है कि आप अपने एग्जाम में एक बेहतर मार्क कर पाएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज का जो क्वेश्चन है जिसकी हम आज बातें करेंगे। लेकिन उसके पहले जो लोग भी चैनल पर नए हैं, पहली बार भी विजिट किए हैं, तो आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ हम आपके सिलेबस और प्लस आपके अपडेट्स भी लाके हम आपको टाइमली देते रहते हैं। आ, बात करेंगे वुड के घोषणा पत्र के उद्देश्य क्या थे या इनकी प्रमुख सिफारिशें क्या थीं। तो यह क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हूबहू हो सकते हैं। जैसा मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे पूरे के पूरे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जैसे आपको याद होगा त्रिभाषा सूत्र क्या है, मैंने अभी जस्ट कुछ दिनों पहले अभी डिफाइन किया था और वही क्वेश्चन एमएसयू में आ गया था, सेम क्वेश्चन आ गया था। तो ऐसे ही आपके क्वेश्चंस फंस जाएंगे। ये भी क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर बातें हो रही हैं वुड के घोषणा पत्र के उद्देश्य की। तो इन्होंने क्या कहा था, वुड के इस घोषणा पत्र ने शिक्षा का एक उचित ढांचा प्रस्तुत किया। घोषणा पत्र की प्रमुख सिफारिशें आप सभी को पता है, वुड जो थे वो शिक्षा के क्षेत्र में ही काम करते थे। तो इन्होंने एक घोषणा पत्र दिया जिसमें इन्होंने शिक्षा के स्तर के लिए बातें की। बातों में इन्होंने अपने इस घोषणा पत्र में इन्होंने क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन किया। जैसे यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट था समस्त भारत में विभिन्न स्तर, जैसे प्राथमिक स्तर होता है, मिडिल स्तर होता है, हाई स्कूल होता है, स्कूलों की स्थापना की। इन्होंने अपने इस घोषणा पत्र में कहा कि जो समस्त भारत है, जो पूरा भारत है, समस्त भारत में हमारे जितने भी राज्य हैं वो सारे राज्य और पूरी हमारी कंट्री आ जाएगी फाइनली ना, इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है समस्त भारत। तो पूरे भारत में विभिन्न स्तर, विभिन्न स्तर यानी जितने भी स्तर होते हैं हमारे, वो चाहे प्राथमिक हो, चाहे मिडिल हो या हाई स्कूल हो, के स्कूलों की स्थापना करने की बात कही। इन्होंने अपने घोषणा पत्र में क्या कहा कि समस्त भारत में विभिन्न स्तरों पर, वो चाहे प्राथमिक हो, चाहे मिडिल हो या हाई स्कूल हो, आदि के स्कूलों की स्थापना करना। इनका ये मैं पहला पॉइंट था। इनका दूसरा पॉइंट था कि भारत के नागरिकों को मानसिक विकास करना। जो भारत के नागरिक हैं उनका कहीं ना कहीं हमें मानसिक विकास करना है। वो चीज़ें कैसे पॉसिबल हो पाती, शिक्षा के आधार पे। तो इन्होंने यही कहा था कि भारत के जो नागरिक हैं उनका कहीं ना कहीं मानसिक विकास भी करना है, चरित्र का विकास करना, ये सारी चीज़ें, चाहे मानसिक विकास हो चाहे चरित्र का विकास हो, ये कहीं ना कहीं एक स्कूल के स्तर पे ही हो पाती है। जब हम स्कूल में जाते हैं तो हर तरह के पॉइंट्स कहीं ना कहीं हमें सीखने को और समझने को वहाँ से मिलते हैं। तो जहाँ से हमारे मानसिक स्तर और चरित्र, चरित्रिक विकास जो होता है वो सारी चीज़ें मेंटेन होती हैं। तो इन्होंने अपना तीसरा पॉइंट रखा था कि चरित्र के विकास करना।
तो और चौथा पॉइंट रखा था, भारतवासियों का पाश्चात्य ज्ञान के माध्यम से संबंध, संबद्ध बनाना। इस पत्र में मुंबई, कोलकाता तथा चेन्नई के उच्च शिक्षा के लिए विश्वविद्यालयों की घोषणा की गई, खोलने की घोषणा की गई। इन्होंने कहा कि जो मुंबई है, कोलकाता है, चेन्नई है, वहाँ पर उच्च शिक्षा यानी जो हमारा हायर एजुकेशन होता है उसके लिए विश्वविद्यालयों की विश्वविद्यालय ओपन किए जाएं। मतलब इन्होंने अपने इस घोषणा पत्र में जो उड्स, जिसे हम लोग Wood's Dispatch कहते हैं, इन्होंने उसमें लिखा कि चाहे मुंबई हो या कोलकाता या चेन्नई में, यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें विश्वविद्यालय नए खोलने हैं जो कि उच्च उच्च शिक्षा प्रदान करें। आगे इन्होंने अगला छठा पॉइंट दिया था, प्रांतों में शिक्षा विभागों की स्थापना तथा प्रत्येक प्रांत के एक शिक्षा निर्देशक और उसकी सहायता के लिए उप शिक्षा निर्देशक तथा दूसरे निरीक्षकों की नियुक्ति करना। जितने भी प्रांत हैं, हर एक प्रांत पे कहीं ना कहीं हमें स्कूल खोलना है, शिक्षा विभागों की स्थापना करना है। ये सारा उद्देश्य जो था, ये सारा जो सिफारिशें थी, जो उनकी प्रमुख प्रमुख सिफारिशें थी उनकी, वो यही सिफारिशें थी। इन्होंने पूरा शिक्षा पे जोर दिया और हर एक स्तर से कहीं ना कहीं स्कूल खोलने पे इनका कुछ ज़्यादा ही प्रभाव देखने को मिला कि स्कूल हमें जो है हर स्तर पे खोलना है, हर जगह खोलना है, ताकि हम शिक्षा को बढ़ावा दे सकें और इसके थ्रू मानसिक विकास, चारित्रिक विकास, ये सारी चीज़ें हो सकें। सातवां पॉइंट इन्होंने दिया था, शिक्षा व्यवस्था किसी वर्ग विशेष के लिए ना होकर जनसाधारण के लिए हो। आप सभी को पता है कहीं ना कहीं हमारे देश में भेदभाव की भावना बहुत ज़्यादा है, तो इनका ये जो इन्होंने घोषणा पत्र दिया था उसमें इन्होंने कहीं ना कहीं ये बातें लिखी थी कि शिक्षा व्यवस्था किसी वर्ग विशेष के लिए नहीं होना चाहिए, वो सभी के लिए होना चाहिए। जितने भी वर्ग के लोग हैं वो किसी भी जाति समुदाय विशेष वर्ग से आते हैं वो शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। हर एक इंसान को अधिकार है कि वो शिक्षा प्राप्त कर सकता है। तो शिक्षा व्यवस्था किसी वर्ग के लिए ना होकर जनसाधारण के लिए हो। अध्यापकों के प्रशिक्षण की कक्षाएँ प्रारंभ की जाए, यानी अध्यापक जो होते हैं, जैसे टीचर्स होते हैं, टीचर्स के लिए भी कहीं ना कहीं इनको ट्रेनिंग देने के लिए भी कक्षाएँ प्रारंभ की जाए। जैसे आप सभी को पता है B.Ed, बीटीसी बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं जिसके माध्यम से टीचर्स को भी शिक्षा दी जाती है, उनको भी प्रशिक्षण दिए जाते हैं सो that वो बेहतर टीचिंग कर पाएँ। इनके जो घोषणा पत्र थे उसमें कई पॉइंट्स लिखे गए। आठवां पॉइंट्स था अध्यापकों के प्रशिक्षण की कक्षाएँ प्रारंभ की जाएं, हो ही गया है। भारत के पांच राज्यों में लोक शिक्षा विभाग की स्थापना करना। इनका एक निर्णय ये भी था, एक घोषणा ये भी था कि भारत के जो पांच राज्य हैं उसमें कहीं ना कहीं लोक शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए। शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषाओं व अंग्रेजी का समन्वित रूप में स्वीकार किया जाए, किया गया। उन्होंने कहा कि जो शिक्षा है, शिक्षा का जो माध्यम है, कहीं ना कहीं हम हिंदी भाषा में भी ग्रहण कर सकते हैं और अंग्रेजी में भी। तो उन्होंने अपने इस घोषणा पत्र में शिक्षा की भाषा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी और हिंदी को महत्व दिया। ठीक है, राज्य के पदों के लिए योग्य व्यक्तियों को तैयार करना। राज्य के जो पद होते हैं, जितने भी हमारे स्टेट के जॉब्स होते हैं, बड़े-बड़े पोस्ट होते हैं, उसके लिए कहीं ना कहीं इन्होंने क्या कहा, योग्य व्यक्तियों की तैयारी करना है, हमें योग्य व्यक्ति तैयार करना है उन पदों के लिए। सभी भारतीय भाषाओं में उचित पाठ्य पुस्तक का प्रबंध किया जाए और सभी भारतीय भाषाओं में, क्योंकि आप सभी को पता है हर एक विशेष राज्य का कहीं ना कहीं एक विशेष भाषा होती है, तो हर विशेष भाषा में पाठ्य पुस्तक पुस्तकें जो हैं वो प्रोवाइड किए जाएँ। औद्योगिक विकास हेतु विश्वविद्यालयों विद्यालयों एवं महाविद्यालयों की स्थापना की जाए। औद्योगिक विकास के लिए कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय और महाविद्यालय का स्थापना किया जाए, इन्होंने ऐसा कहा। नारी शिक्षा का प्रसार के लिए अनुदान किया जाए। जो नारी शिक्षा है कहीं ना कहीं इसको बढ़ावा दिया जाए, इसके प्रचार प्रसार किया जाए और इसके लिए अनुदान भी करना पड़े तो अनुदान भी किया जाए। इनका शिक्षा के लास्ट पॉइंट इनका था शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक तटस्थता को अपनाया जाए। तो ये सारे पॉइंट्स इनके वुड के थे, वुड Wood's Dispatch जिसे कहा गया, वुड का जो घोषणा पत्र था, ये सारे पॉइंट्स थे। अगर इन पॉइंट्स में से कुछ भी पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रहेंगे तो आप अपने एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। कहीं ना कहीं इन्होंने शिक्षा के स्तर के लेके बातें की, स्कूल खोलने पे ज़्यादा ज़्यादा प्रभाव दिया कि स्कूल खोलने पे इन्होंने ज़्यादा जोर दिया। तो ये सारे पॉइंट्स कुछ दिमाग में हिट कर जाएंगे तो आप अपने एग्जाम में बेहतर लिख पाएंगे। तो कहीं ना कहीं इस वीडियो से आपको इस क्वेश्चन को तैयार करने में काफ़ी मदद मिली होगी। तो जैसा भी लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। सो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं ज़रूर बताइएगा।